गुद मॉर्निंग स्टूडिंग्स, हारे कृष्णा, तोड़ी इंग्लिस सब्जिक पीर्ड, तो टेक आउट यूर वर्कशीट बुक और शोदा पेज नंबर 19 आज हम वेर टॉपिक का रिविजन करेंगे, हमने लिटरेशी स्किल बुक में वेर टॉपिक पड़ा है, आज हम उसका रिविजन करेंगे, तो आप अपनी वर्कशीट बुक में पेज नंबर 19 निकाले, वेर वर्ड्स क्या होते हैं, अंदर, उपर, नीचे, पास में, इन मिन अंदर, उपर, अंदर मिन्स नीचे, और निर मिन्स पास में, लुक एट इस पिक्चर, कलर दे करेक्ट बॉक्स, मैं आपको पहले भी पढ़ा चुकी हूँ यह, यहां देखिए, एक कॉक है, वो हाउस के उपर बेटा है, उपर को हम कहते हैं, ओन, ठीके, तब आप इस पि होते हैं, ओन, ओन मिन्स ऊपर, इए, लुक एर, एक कैट है, वो कहा है, बैट के नीचे, और नीचे को हम बोलते हैं, अंदर, अंदर मिन्स नीचे, यूँ अंदे यः, अंदर मिन्स नीचे, आपको पिक्चर को देखना है, और उसके अक्रौर्डिंग इन बॉक्स में कलर करना है तो cat बैट के नीचे है तो आप इस box में color करेंगे you and der under under means नीचे यहां देखिए एक girl है उसके pass में कुछ words है pass में है pass को हम क्या कहते हैं near and e-a-r near so we'll color in this box यहां देखिए एक rat है red कहा है hat के अंदर अंदर को हम क्या बोलते है I and in in means under तो आप इस box में color करेंगे turn the page draw more dots on the floor आपको इस floor के उपर on means उपर और भी dots को draw करना है more stones in the pot और इस pot के अंदर आपको stones draw करने है इस तरह चिके a ball near the pot अब आपको इस pot के पास एक ball draw करनी है इस तरह से आप एक ball draw करेंगे चिके अंदर आप किसी भी तरह की design बना सकते हैं अब बलून under the table यह table है उसके नीचे under means नीचे आपको एक balloon draw करना है यानि आप यहाँ एक balloon draw करेंगे show the page number 21 look at picture circle the correct word outside means बाहर की तरफ inside means अंदर की तरफ अब आप यहाँ देखिए एक लाइन का picture है line काहा है yes then के अंदर अंदर की तरफ है अंदर की तरफ means inside ठीके तो आपको इस पर circle बनाना है यहाँ देखिए inside behind the door एक girl है वो inside means होता है अंदर की तरफ और behind होता है पीछे तो एक girl है वो door की कहा है yes पीछे की तरफ है so we'll draw circle on behind behind को हम बोलते हैं पीछे यहाँ देखिए एक dog है dog कहा है हट के अपने house के अंदर है की बाहर है yes वो बाहर की तरफ है बाहर को हम बोलते है outside यहाँ देखिए एक cat है वो stairs के उपर की तरफ है नीचे की तरफ top में सबसे उपर bottom में सबसे नीचे तो वो सबसे उपर है top पे है तो यहाँ क्या है यहाँ एक circle row हो रखा है ठीक है तो आप भी यहाँ पर circle बनाएंगे वो टॉप side masters की turn the bay look at the circle picture right up down और बहाइंड अब आपको यहाँ circle जो draw की उन pictures को देखना है और उनकी position के recording यहाँ आपको यह words लिखना है यह bird कहा है yes tree के ऊपर है ऊपर को हम क्या बोलते है यूपी अब यह कहां है dog down down side में नीचे है यह तो हम क्या बोलेंगे यहाँ लिखेंगे down squirrel देखिए कहां है yes ऊपर है ऊपर को क्या बोलते है यूपी अप यहाँ देखिए यह cat के पीछे ball है तो पीछे के लिए क्या word यूज होता है behind p e h i and d behind behind means पीछे की तरफ okay now our class is over Hare Krishna